बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. जो मेरा पहले चैनल चल रहा है उस पर टोटली कंटेंट नेक्स्ट मेरी कोशिश है कि प्रोग्रामिंग से रिलेटेड ही मैं अपलोड करूं, और जो जनरल वीडियोस होती हैं लाइक यूट्यूब से रिलेटेड हो गया, एआई से रिलेटेड या अर्निंग से रिलेटेड, उसके लिए एक अलग से Fiaz Waheed अर्नोलॉजी के नाम से मैंने एक चैनल क्रिएट किया है। आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा और आई का जो आइकन है वहाँ पे भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। और आपकी 100% सपोर्ट की ज़रूरत है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना आपने नहीं भूलना।
Audio Jungle. Audio Jungle.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. Last video में हमने डिस्कस किया वीट प्लस react की जो फाइल स्ट्रक्चर थी उसको हमने डिटेल में डिस्कस किया था। आज की वीडियो में मैं नेक्स्ट मूव करता हूँ। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स की तरफ से इसरार होने के बाद आ, मैंने नीयत की कि मैं react का जो कोर्स है उसको दोबारा से कंटिन्यू करूं, यानी कि जो नई डॉक्यूमेंटेशन है उसको फॉलो करते हुए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अच्छा फीडबैक मिलेगा। वीडियो देखने के बाद लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें, कमेंट भी लाजमी किया करें और चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। बहरहाल वीडियो की तरफ चलते हैं। हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट फाइल स्ट्रक्चर को डिस्कस किया था, ठीक है जी। ये मैं वीट के साथ यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहा हूँ आपके सामने। तो अब फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये आपके सामने वीट का लोगो नज़र आ रहा है और सेकंड आपको ये react का लोगो नज़र आ रहा है और यहाँ पे वीट प्लस react लिखा हुआ है। और यहाँ पे अगर मैं काउंट पे क्लिक करता हूँ तो ये काउंटर भी यहाँ पे वर्क कर रहा है एंड सो ऑन, ठीक है जी। अच्छा, उससे पहले अगर तो नहीं आप लोगों को आइडिया, सिंपल आपने react की ऐप को किस तरीके से एग्जीक्यूट या रन करना होता है। ये मेरे पास माई ऐप के अंदर ये फोल्डर्स हैं और फाइल्स हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। आप यहाँ पे राइट क्लिक कर लें या आप इस फोल्डर को ओपन करके यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन विद कोड करेंगे तो आपके सामने ये वी एस कोड में आपका कंप्लीट जो प्रोजेक्ट एप्लीकेशन है ये ओपन हो जाती है। उसके बाद यहाँ से आपने टर्मिनल को ओपन कर लेना है, यहाँ से टर्मिनल ओपन कर सकते हैं या सी एम डी को भी यूज़ कर सकते हैं, जो कमांड लाइन इंटरफेस है उसको भी अक्सर लोग यूज़ करते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे टर्मिनल को ओपन कर सकते हैं, ठीक है जी। टर्मिनल को ओपन करने के बाद आपने सिंपल यहाँ पे कमांड कौन सी रन करनी होती है, आपने कमांड रन करनी है N P M run dev। आपने ये वाली कमांड रन करनी है। इस तरीके से ये आपके सामने एड्रेस आ जाएगा, आपने इस पर क्लिक करना है और ये हमारे सामने एप्लीकेशन इस तरीके से ब्राउज़र में ओपन हो जाएगी।
अब नेक्स्ट ये देखते हैं कि ये वाला जो कंटेंट है ये कहाँ से आ रहा है और इसको हमने चेंज कैसे करना है, या इसको चेंज करने के बाद हमने hello world अगर राइट करना है तो किस तरीके से राइट करना है, उसको यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो हमने सिंपल यहाँ पे जो सोर्स का फोल्डर है उसको ओपन कर लेना है। सोर्स के फोल्डर में हमारे पास यहाँ पे हमारा जो main component app dot J S X के नाम से आप लोगों को ये वाला जो कंपोनेंट नज़र आ रहा है ये यहाँ पे मौजूद है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास क्या-क्या इसके अंदर लिखा हुआ है इस फाइल के अंदर। ये basically app dot J S X ये मेन कंपोनेंट होता है आपकी एप्लीकेशन का, ठीक है जी। फ़िलहाल ये जो आपके सामने जो कुछ भी यहाँ पे नज़र आ रहा है ये बेसिकली यहीं से कंटेंट जा रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, अब यहाँ पे इंपोर्ट यूज स्टेट किया गया, react लोगो है, वीट लोगो है। ये जो दो लाइनें हैं ये तो सिंपल ये है कि हमने दो लोगो इंपोर्ट किए हैं। इसी तरीके से हमने ऐप डॉट सी एस एस की फाइल को इंपोर्ट किया है। अब ये जो यूज स्टेट है ये बेसिकली एक हुक है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल इसको आप भूल जाएं कि ये क्या चीज़ है, ये स्ट्रक्चर ऐसे है, इसको एज it is आप देख लें। यहाँ पे हम आते हैं, रिटर्न में आ जाते हैं। ये फंक्शन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फंक्शन को किस तरीके से क्रिएट करना है, नेक्स्ट क्या करना होता है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, परेशान नहीं होना। फ़िलहाल यहाँ पे फंक्शन जो रिटर्न कर रहा है उसकी हम बात करते हैं। यहाँ पे एक डिव है, ठीक है जी। इस डिव के अंदर दो आपको एंकर टैग नज़र आ रहे हैं, एक ये वाला एंकर टैग है और एक ये वाला एंकर टैग है, ठीक है जी। यहाँ पे इमेज लिया गया है, source is equal to image. यहाँ पे वीट का लोगो है और यहाँ पे react का लोगो है। ये जो लोगो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं, ये वाले दोनों लोगो इन्होंने यहाँ पे, अ, एंकर टैग के तौर पे यूज़ किया। अगर मैं किसी पे भी क्लिक करता हूँ, अगर दोनों में से मैं किसी पे क्लिक करता हूँ तो ऑटोमेटिकली मैं उस साइट पे चला जाऊँगा, यानी कि जो भी यहाँ पे लिंक दिया गया आप लोगों को यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है जी। ये देखें, ये वाला लिंक दिया गया है। अगर मैं वीट के लोगों पे क्लिक करता हूँ और अगर मैं react के लोगों पे क्लिक करता हूँ तो ये ऑफिशियल साइट पे हम, अ, मूव कर जाएंगे इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पे वीट प्लस react यहाँ पे लिखा हुआ है हेडिंग, अ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हेडिंग लिखी हुई है। मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ hello world, ठीक है। नॉर्मली जो, अ, स्टार्ट में आप लोग प्रैक्टिस करते हैं। और यहाँ पे एक और लाइन ऐड कर लेते हैं, learning react with Fiaz Waheed, ठीक है जी। अब यहाँ पे जैसे ही मैं कंट्रोल एस करूँगा तो मुझे यहाँ पे ब्राउज़र को कुछ भी रिफ्रेश कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। ये नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट हो जाएगी और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं hello world learning React with Fiaz Waheed, जो मैंने वहाँ पे हेडिंग ऐड की है वो यहाँ पे आपके सामने आ चुकी है और ब्राउज़र को हमें यहाँ पे रिफ़्रेश नहीं करना पड़ता, ठीक है जी। ये बेसिकली लोकल सर्वर के तौर पे वर्क कर रहा होता है आपका जो ब्राउज़र है। उसके बाद यहाँ पे अगर देखा जाए अगेन एक डिव है, ये वाली डिव, ठीक है जी, ये वाली डिव। इस डिव के अंदर यहाँ पे देखें एक बटन यूज़ किया उसने और उसके ऊपर एक ऑन क्लिक का फंक्शन है। अब ये किस तरीके से वर्क कर रहा है इसको हम, अ, डिटेल में बाद में डिस्कस करेंगे, अ, क्योंकि अभी आपको समझ नहीं आएगी। और यहाँ पे लिखा है काउंट is this, ये देखिएगा यहाँ पे लिखा है ना काउंट is. अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ, अ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ सी कैपिटल, ठीक है, पहले स्मॉल था मैंने कैपिटल कर दिया, और काउंट is के बाद मैं यहाँ पे कॉलन भी लगा देता हूँ, इसको मैं सेव करता हूँ। यहाँ पे देखिएगा, ये देखें काउंट का सी कैपिटल हो गया और यहाँ पे कॉलन भी आ गया। ये बटन है, यहाँ से डाटा आ रहा है इस बटन का। उसके बाद एडिट सोर्स ऐप, ये चीज़ें नेक्स्ट लिखी हुई हैं, ये वाली, ठीक है, ये वाली, इसको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। ये पैराग्राफ है, ठीक है, इसको फ़िलहाल मैं कर देता हूँ कमेंट में, और इसको हम जैसे ही सेव करेंगे और यहाँ पे आके देखते हैं तो ये देखिएगा यहाँ से, अ, जो पैराग्राफ लिखा था वो यहाँ से रिमूव हो चुका है। उसके बाद, अ, click on Vite and React logos to learn more, ये वाली लाइन, ठीक है, वो कह रहा है इन दोनों लोगों पे क्लिक करके आप मज़ीद यहाँ पे सीख सकते हैं। यहाँ पे भी कोई भी चेंजेस कर सकते हैं, लाइक इस तरीके से इसको मैं सेव करता हूँ और यहाँ पे आप लोग देखिएगा ये थ्री डॉट्स आ चुके हैं। तो ये basically app dot J S X की फाइल है जहाँ से कंप्लीट डाटा आपके सामने यहाँ पे ब्राउज़र में डिस्प्ले हो रहा। अभी तक मैंने किसी भी और फाइल पे क्लिक नहीं किया, ठीक है। इंडेक्स डॉट सी एस एस में क्या है, ऐप डॉट सी एस एस, दोनों फाइल में सी एस एस लिखी हुई है। Main dot J S x के मैं थोड़ा सा ओवरव्यू आप लोगों को लास्ट टाइम दे चुका हूँ कि बेसिकली हमने जो अपना ऐप का कंपोनेंट है उसको हमने यहाँ पे इस फॉर्म में, टैग की फॉर्म में लिखा होता है। यहीं से बेसिकली आपका ये वाला कंपोनेंट ब्राउज़र में डिस्प्ले हो रहा है, यानी कि रेंडर हो रहा है, ठीक है। उसके बाद ये बाहर, अ, सोर्स के फोल्डर से बाहर भी एक इंडेक्स डॉट एच टी एम एल की फाइल पड़ी है। अगर इस पर क्लिक करते हैं तो इसमें आप लोग देखिएगा, ये देखें यहाँ पे ये वाली आईडी यूज़ की गई है रूट की, ठीक है जी। जो डाटा रेंडर हो के आ रहा है वो बेसिकली इस डिव में आके ब्राउज़र में डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। थोड़ा सा ज़रा फ्लो समझने की कोशिश करें।
यहाँ से मेन डॉट, अ, जो जे एस एक्स की फाइल है इसके अंदर हमने अपना ऐप कंपोनेंट प्लेस कर दिया है कि उसने रेंडर होना है, ठीक है। रेंडर होने के बाद हमने डिस्प्ले स्क्रीन पे किस तरीके से डिस्प्ले करना है डाटा, ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है, अ, document dot get element by I D root, ठीक है जी। और यहाँ पे अगर बात की जाए index dot H T M L में, ये देखें ये रूट I D basically यहाँ पे यूज़ हुई है। तो जो डाटा रेंडर होके आएगा वो डिव की फॉर्म में, इस डिव में आके यहाँ पे ब्राउज़र में आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। और जितना भी कंटेंट हमने राइट किया है वो app dot J S X का जो कंपोनेंट है, ये बेसिकली क्या है, ये कंपोनेंट है। इस कंपोनेंट के अंदर ये सारे का सारा डाटा लिखा हुआ है। आने वाली वीडियोस में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कंपोनेंट को किस तरीके से क्रिएट करते हैं, एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट में किस तरीके से डाटा इंपोर्ट एक्सपोर्ट किस तरीके से किया जाता है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आ, मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में हमने जो डिस्कस किया कि किस तरीके से हम आ, इस पेज का कंटेंट चेंज कर सकते हैं, कौन से कंपोनेंट से ये डाटा आ रहा है, ये सारा हमने आज की वीडियो में डिस्कस किया। आ, किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन हो, कोई कन्फ्यूजन हो, कोई भी क्यूरी हो, आ, वीडियो के नीचे भी कमेंट कर सकते हैं। फेसबुक का पेज है, वहाँ पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। दुआ में याद रखा करें और चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।
Audio Jungle.